इस वीडियो में आपको Excel में AutoFill के बारे में बताऊंगा। AutoFill क्या करता है, इससे हम किस प्रकार से काम कर सकते हैं, उसको जानने के चलते हैं हम अपनी Excel की सीट पर और वहाँ इसे हम करके देखते हैं। तो आप देखेंगे ये मेरी Excel की सीट है जिस पर मैं आपको AutoFill के बारे में बताऊंगा। तो जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर मैंने वन टाइप किया, ओके, और यहाँ पर मुझे टू टाइप करना है, इस तरह से मुझे यहाँ थ्री करना है, इस तरह से मुझे आगे तक करना है हंड्रेड तक मान लीजिए। अब आप क्या करोगे, टाइप करोगे नहीं, आप क्या करोगे, आप किसी भी टू लेटर को सिलेक्ट करेंगे, ओके। जैसे कि मुझे अभी मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और मैंने वन और टू को लिया, कहने वो दो आपको सिलेक्ट करने होंगे। फिर इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर राइट साइड में नीचे बॉटम पर आप देखेंगे ये प्लस बन के आता है। ये प्लस हमारा क्या करता है, ये जब भी आप इसको अपने माउस के लेफ्ट बटन से पॉइंटर को दबाएंगे, मतलब कि प्रेस करेंगे, और फिर आप नीचे जहाँ तक ले आना चाहते हैं वहाँ तक ड्रैग करेंगे, तो ये हमारा AutoFill हो जाता है। अब आपने वन टू किया था ना, तो थ्री फोर फाइव जहाँ तक आप चाहते हैं वहाँ तक ये मुझे गिनतियों को लिख देगा। आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर सिक्सटी सेवन तक लिखा है, सिक्सटी सेवन तक आ गया। आप चाहें तो और भी लिख सकते हैं। तो ये मेरा AutoFill कहलाता है। इससे हम बड़ी आसानी के साथ किसी भी चीज़ को लिख सकते हैं। अब ऐसे आप टाइप करते तो बहुत टाइम लगता है आपको, लेकिन आपने AutoFill का यूज किया तो इस तरह से आप कर लिया। आप यही काम अपने माउस में शिफ्ट और डाउन बटन से भी कर सकते हैं। अब देखिएगा ये मैंने वर्टिकल किया, आप चाहें तो हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हैं इसको। तो मैं यहाँ टू टाइप करूँगा और आप यहाँ देखेंगे मैंने इसको फिर राइट साइड बॉटम में जाकर इसे मैंने फिल आउट किया पूरा, तो ये मेरा AutoFill हो गया। तो है ना आसान ये आपका AutoFill। आप चाहें तो आप यहाँ पर कुछ और भी AutoFill कर सकते हैं, जैसे कि मैंने वन पॉइंट वन लिखा है इस, इस सेल में और इस सेल में लिखा वन पॉइंट टू, तो अगला क्या आएगा one point three, one point four, one point five। तो इस तरह से मैंने इसे AutoFill कर दिया। तो देखना ये भी हो गया। अब आप चाहें तो यहाँ पर टेबल लिखना है, तो थ्री का टेबल लिखा मैंने, थ्री तो लिखा ही है, मैं यहाँ पर लिखा सिक्स, तो मुझे यहाँ पर नाइन मिलना चाहिए ना, तो मुझे इस तरह से लिखना है, तो मैं इसे AutoFill भी कर सकता हूँ। तो मुझे थ्री का टेबल भी मिल जाएगा। देखो आप इस तरह से आप चाहें तो माइनस में भी कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ जीरो लिखा, अब मुझे यहाँ पर माइनस वन चाहिए तो मैंने माइनस वन लिखा, और इसके बाद आप इसको AutoFill करेंगे दोनों को सिलेक्ट करने के बाद, तो ये हमारा minus two, minus three, minus four इस तरह से मुझे दे देगा। अब आप नंबर के अलावा भी जैसे कि डेट रही, तो मैं यहाँ पर डेट डालता हूँ आज की, आज की डेट है टेन और फर्स्ट महीना है और टू थाउजेंड फोर्टीन, ओके। अब मुझे डेट आगे भी चाहिए है इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, तो आप क्या करेंगे, आप इसको ड्रैग कर सकते हैं, तो आपको आगे की डेट भी मिल जाएगी। देखा आपने, डेट आपको मिल रही है, यहाँ दस है, यहाँ ग्यारह हो गया, बारह हो गया, तेरह हो गया। इस तरह से हमारा जहाँ तक आपको चाहिए वहाँ तक मैंने कर लिया, तो ये भी हमारा autofill हो गया। अब अगर आप यहाँ पर लिखते हैं संडे, तो मैं यहाँ पर संडे टाइप करूँगा, S U N D A Y। आप चाहते हैं आगे मंडे आए, ट्यूसडे आए, वेडनेसडे आए, इस तरह से आए, तो आप इसको भी ट्रैक कर सकते हो। तो इस बार मैंने वर्टिकल किया है, आप देखेंगे तो ये हमारा Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday आ गया है। अब देखो इसमें भी आप अगर आप चाहें तो S U N only three word लिखते हैं तो भी ये हमारा Excel इसको autofill कर देगा अपने हिसाब से, क्योंकि वो जानता है S U N M O N T U E इस तरह से वो जानकर कर देता है। अगर आप यहाँ पर जनवरी लिखते हैं तो भी हमारा autofill हो जाएगा। चलो करके देखते हैं, J A N U A R Y, तो मैंने इसको भी किया autofill, तो ये भी हमारा फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई जो भी आप देना चाहते हैं वहाँ तक ये हमें दे देगा। और इसका भी हमारा थ्री वर्ड आप लिखोगे तो उसको भी वो मुझे दे देगा। तो है ना कितना आसान। तो अब तो आप समझ ही गए होंगे कि autofill क्या होता है और इससे क्या बेनिफिट है। बेनिफिट तो समझ ही गए होंगे क्योंकि हमें इस पर मेहनत कम करनी पड़ती है, टाइपिंग कम करनी पड़ती है, और आप किसी भी फॉर्मूले को जो आपको बार बार लगाना है नीचे और सेलों में, तो आप उसे autofill कर सकते हो। तो मुझे लगता है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी।